कि नमस्कार रात के आट बज गया आप देख रहे हैं कि दिश्पर खब्रों का प्राइम टाइन शो ड्यूस नाइट मैं हूँ आपके साथ आ रहे तो आगर आज की बने खब्रों की बात की जाए तो बंगाल में आज भी लगा ताज रोज की वर्शन देखते को बिला है पहला प्रणी डॉक्टर की रेप और हत्या के बात से लगाता रहा तहाँ जाए 9 अगस्त की और 19 अगस्त की रात की जट्टा की बात से लगाता इस पूरे मामने पे बंगाल में उबाल देखने को मिलवा है विर्दा के माता पिता ने आज उनके नियाएक की रड़ाई में देश भर से मिल रहे समर्तन के लिए देश भर का आभार जटाया है तो बीजेपी ने कल के बंग के बाद एक तरीके से साथ दिन का धतना प्रदशन भी आज शुरू कर दिया है क्या है पूरी खबर दिखाएंगे बिस्टार से इसके लाव आपको बताएंगे कि बाड़ और बारिश की वजए से गुजरात और अन्ले राज्यों में क्या है हालात और कैसे उससे निप्टा जा रहा है इसके लावा बात होगी जम्मू, कश्मीर और हरियाना में जहां विधान सभा चुनाओ की तारीकों का एलान हो चुका है वहाँ पर क्या कुछ 86 हल चल जल लही है इसके लावा दिखाएंगे देश दुनिया की बड़ी खबर होगी खेल और अर्थ जगत की भी बड़ी खबर होगी तके शुरुआत इस वक्त की हैडलाइन्स के साथ हर्याना चुनाओ के लिए भाजपा के इंद्रिय चुनाओ समित की पार्टी मुख्याले में बैठक प्यम मोदी सहित वरिष्ट नेता बैठक में कर रहे हैं शिरकर पार्टी अध्यक्ष जेपी नड़्डा के आवास पर हर्याना कोर्ग्रूप ने यामन्थन जम्मु कश्मीर विधानसवा चुनाओ के दूस्टे चनल की 26 सीटों के लिए अधिसूशना जारी पाच सितमबर नामांकन की अंतिम्तिती भाजपा का चुनाओ में शांदार शुरूआत का दावा चुनाओी रेवडी की सियासत वाले इंडी शाषित राज्य आर्तिक बदहाली का शिकार विगडी हे माचल की आर्तिक स्थिदी सीम सुट्टू का मंत्री मंडल सहिफ के दो महिने तक नहीं लेगा वेतन भाजपा ने बोला हमला कॉंग्रेस की मीतियों और फुशाशन को बताया जिम्नेदार बारिश और बार के कहट से गुजरात बेहाल वक्तमत्री बुपेश पटेल ने प्रभावेत इलाफों का किया आवाई सर्वेक्षाप बुधान मंत्री ने सीम से बात कर लीस्टीती की जारकारी रहत और बचाव वियान जुद्िस्तर पर जारी बुधान मंत्री मोदी ने कहा लगपती दीदी कारक्रम ने बहिनाओं के सैक्षनिक, सामाजिक, आर्तिक और सामाजिक शजक्ति करणको किया सुनिशित राण मंत्री ने रश्री मंत्रे शिवराव सिंग चौहान के इससे सम्मंदित पोस्ट को किया है साजा बोलकाता दुशकर्म और हत्या के मामले में तेज हुई इंसाफ की मांग भाजपा का साथ दिरों का धबना सुकानता मजूमदार ने राजजपाल को लिखा पत्र पीड़ता के माता-पिता ने नियाई की लडाई में साथ खड़े रहने के लिए देश का जताया आभार असम में मुस्लिम शादी और तलाग का रेइस्ट्रेशन अब होगा अनिवार विधान सभा से पारित हुआ विदेहक मुक्त मंत्री है मंत विस्टर सर्मा ने कहा खत्म होगी बाल विवाह और काजी विवस्था बहुविवाह को खत्म करना होगा अगला लक्ष उत्रप्रदेश के बहराईश में पकला गया एक और आदम खोर भेडिया दो और की तलाश जारी 35 गाओं में भेडिये के आतंग से मचा है हाहा का जाक कर पहरा दे रहे हैं लोग दो महीने में साथ लोगों की कुई है बाल भारती नौसेना की तागत को मिली और धार बेड़े में शामिल हुई परुमाण संचालित पंडुकी आईनस अरिगाद मिशाका पत्नम में रक्षा मंत्री ने नौसेना में कराया शामिल खबरों पे डालते हैं विस्ताथ से नजर हरियाना विधान सभा चुनाओ की हल चल तेज हो गई है पार्टी उम्मीदवारों के नाम पर चर्चा के लिए भाजपा की केंद्रिये चुनाओ समित की बैठक हो रही है दिल्ली इस सित्व भाजपा मुख्याले में होने वाली इस बैटक में पुदान मंत्री नायदर वोदी और पार्टी के रास्ती अद्दक्ष जेपी नड़ा सहीत वरिष्ट नेता शिर्कत कर रहे है माना जा रहा है कि केंद्रिये चुनाओ समित की बैठक के बाद 90 विधानसवा सीटों में से ज्यादा तर सीटों के लिए उम्मीदवारों के नाम की घोशना हो जाएगी इस बीच पार्टी में बैठकों का दोर जारी है दिल्ली में पार्टी अद्दक्ष जेपी नड़ा के घर पर राज्यकोर ग्रूप की बैठा कोई इसमें पार्टी के वरिष्ट नेता अमित शाह और मुक्यमंत्री नायब सिंग सहीत कई नेता शामिल हुए माना जा रहा है कि इस बार विधान सभा चुनाओ में पार्टी नए उम्मीदवारों पर ज्यादा दाउन लगा सकती है इन सब के लावा हरियाणा के मुक्यमंत्री नायब सिंग सहीनी ने भाजपा के प्रदेश चुनाओ प्रभारी धर्मेंद प्रधान से उनके आवास पर मुलाकात की उधर जम्मू कश्मीर विधान सभा चुनाओ के दूसरे चलन की 26 सीटों के लिए अदिसूशना आजजारी हो गई इस चलन में 5 सितंबर तक नामांकन दाखिल किये जा सकेंगे 6 सितंबर को नामांकन पत्रों की जाच होगी जबकि नामांकन बापस लेने की तारीक 9 सितंबर रहेगी दूसरे चलन में वोट 25 सितंबर को डाले जाएंगे इस चलन में गंदरवन, श्रीनगर, बढ़गाउं, पुंच, लियासी और राजवरी की 26 विदानसवा सीटों पर उम्मीदवारों की किस्मत का फैसला होगा वहीं विदानसवा चुनाओ के पहले चलन के लिए कल 24 निर्वाचन शित्रों में नामांकन पत्रों की जाच की गई 29 नामांकनों में से 244 नामांकन वैद पाए गए जम्मो कश्मीर में तीन चलनों में चुनाओ होने हैं और दूसरे चड़ के लिए होने बाले चुनाव के लिए नोटिफिकेशन आज से जारी कर दिया गया है अगर इस चड़ में देखें तो पांच सितंबर तक आप नोटिफिकेशन यानि की जो मीदवार हैं वो अपने नाम दाखिल कर सकेंगे तो वहीं 6 सितंबर को की तिती रखी गई है और 9 सितंबर तक नाम वापस लिए जा सकेंगे यानि की दूसरे चड़ का घमासान 9 सितंबर के बाद शुरू हो जाएगा पहले चड़ के लिए नोटिफिकेशन पहले ही जारी कर दिया गया है और इस महीने की 30 तारीक को नाम वापसी की आखरी तिती है यानि की पहले चड़ का जो घमासान है वो इस महीने की 30 तारीक से ही शुरू हो जाएगा कुल मिलाकर देखे तो पहले चड़ में 24 और दूसरे चड़ में 26 सीटों के लिए मतदान होना है लेकिन इस पूरी प्रक्रिया में देखे तो तीसरे चड़ के लिए जो नोटिफ पूरवक मतदान हो सके और इस पूरी की पूरी कवायद में जो उनके पास मेंडेट है फ्री एंड फेर इलेक्शन कराने का उसके लिए उन्होंने हर वो मुकमल तयारी की है जिससे इसमें वोटर टरन आउट भी आगी रहे तो देखना होगा कि इस दूसरे चड़ के लिए अब उम्मीदवारों की जो कवायद है वो किस तरीके से शुरू होती है कैमरावन अनिकेत के साथ रिशी कुमार डीडी नीउस श्री नगर और अगली खबर बंगाल से जुड़ी होई नौ अगस्त की रात में कोलगाता में बहिला डॉक्टर के साथ हुए रेप और हत्या का मामला लगातार गर्माया हुआ है जहां एको डॉक्टर्स का प्रदेशन जारी है तो भी तो तिनों हुए चात्रों के नवनना मार्च के दौरान पुलिस की बरवरता की तस्वीरे भी अभी ताजा है पुलिसिया कारवाई के बाद भाच्पा ने कल बंगाल बंद किया था तो आज से भाच्पा ने साथ दिन का धरना प्रदेशन शुरू कर दिया है बीजेपी लगातार ममताव अनरजी से स्तीफ़े की मान कर रही है तो कौंग्रिस भी ममताव सरकार की अराजक्ता के खलाव बयाद देने लगी है कौलकता में डॉक्टर के साथ दुशकर्म और हत्या मामले में नयाएकी मा की लड़ाई जारी है बाजपा लगातार ममताव अनरजी सरकार को घेरने की कोशिश कर रही है बुदवार को राज युवापी बंद के बाद गुरुवार से साध्यूसी धरने की भाजपा ने शुरूआत की है हाई कोर्स या नुमती मिलने के बाद भाजपा ने धरना शुरू किया है हलाकि आदालत के आदेश के बाद भी आधी रात को मंच लगाने को लेकर कुछ भी बाद हुआ मंगलबार को विरोध परदेशन कर रहे चात्रों पर पुलीसिया कारवाई के खिलाब बुधवार को भाजपा ने 12 घंटे का बंद बुलाया था इस दोरान भी जगा जगा हिंसा हुई देशी बंप से लेकर कई राउंड फाइनिंग की घटाएं सामने आई मुख मंतरी ममता बनर जी लोगों के आक्रोश को कम करने के बजाए हर किसी को धमकाने पर उतारू हो गई है यहां तक कि ममता बनर जी हरताल पर बैठे डाक्टरों को भी धमकी दे रही है भाजपा का आरोप है कि ममता अपनी विफलताओं को छुपाने के लिए छात्रों को ड्राने की कोशिश कर रही है पंगाल में मम्ता बनर जी हार चुकी है अपनी लोग प्रेता खो चुकी है इसलिए वो आवसम बैधानिक बाते बोल रही है संगिय धाचा को तोर रही है हलाकि मम्ता बनर जी अपने बयान पर अब सफाई देते हुए दिखाई दे रही है उन्होंने मीडिया दोरा अपने बयान को गलत तरीके से पेश करने का आरोप लगाया मम्ता बनर जी ने कहा कि उन्होंने चात्रोर उनके आंदोलन के खिलाफ एक शब्द नहीं बोला है जबकि भाजपा मम्ता पर राज्य की कानून व्यस्था को चौपट कर देने का आरोप लगा रही है मम्ता बनर जी ने कहा था कि अगर बंगाल जलेगा तो असम और दिली भी जलेंगे कॉंग्रेस पार्टी भी आखिरकार इस मुहिम में शामिल होने का निला लिया है कॉंग्रेस निता अधीर रंजन चौधरी समेथ पार्टी के कारिकरताओं ने मामले में विरोध पदशन किया मम्ता बनर जी खुद यह नहीं चाहते कि इसका सही डंग से तप्दिश हो बहुसतर राज खुल जाएगी ना वो नहीं चाहती हम लोग तो अच्छा ही चाहते हैं हाई कोट सीबियाई को अच्छा समझता है इसलिए इसको केस दिया गया है हम पूरे वक्त कोशिस कर रहे हैं कि हम लोगों को इंसाफ मिले इस मामले में सीबियाई की जान जारी है सीबियाई की टीम आरचीकर मेडिकल कॉलेज यों मस्पताल के मुर्दा घर पहुची और मामले की चान बीन की उधर बेटी को नयाय दिलाने की माँ को लेकर महिलाओं ने भी आज कोलकता में विरोध परदेशन किया टीम सी ने भी बेटी को इनसाफ दिलाने के लिए धरना परदेशन का एलान किया है यानि पीड़ता को नयाय दिलाने की इस जंग में अब राजनेतिक पार्टियां आमने सामने हैं लेकिन बड़ा सवाल ये है कि ममता सरकार बेटी की इनसाफ के लिए इमानदार कोशिश कर रही है या इस मुद्दे को भटका रही है ब्यूरी रिपोर्ट डीरी नियूज और बात करते हैं बौसम की क्योंकि इस वक्त भारी बारिश की वज़े से गुजरात का हाल बेहाल है और लगातार बारिश की वज़े से बार जैसे जो हालात पैदा हो गए उससे ना सिर्फ सामान जंजीवन बुरी तरीके से प्रभावित हुआ है लकी हजारों की संख्या में लोगों को सुरक्षित इस्थानों पे पहुचाया गया है SDRF, NDRF सेना और Y सेना लगातार फस गए लोगों को सुरक्षित इस्थानों तक पहुचाने का काम कर रही है तो ऐसी तस्वीरे लगातार आ रही है जो कि एक तरीके से दिल दहला देने वाली स्थिति दिखाई पड़ती कई बार लोग कहीं बार की स्थिति बेफ़ जाते तो वहां देवदू बनके तमाम जो रहत एजनसियों के कर्मी है वो पहुचते हुए नजर आ रहा है यही हालात कुछ और राज़ों में भी है जिन इलाकों में भारी बारिश और बार हो रही है वहां पर भी सामान जन जीवन बुरी तरीके से प्रभावित हुआ है कैसे है मौसम की मार देखिए इस रिपोर्ट पर आफ़त की बारिश से राहत नहीं बारिश बार से गुजरात बेहाल गुजरात के हालात पर पियम मोदी की नजर मुख्यमंत्री लगातार कर रही है स्थिती की समीक्षा बारिश के अलर्ट ने बढ़ाई लोगों की चिंता राहत और बचाव अभियान युद्ध स्तर पर जारी तरिब 40,000 लोगों को सुरक्षित निकाला गया भारी बारिश के चलते जन जीवन अस्त व्यस्त गुजरत में भारी बारिश ने जबरदस्त तबाही मचाई है सौरास्ट और कच्छ में सबसे ज्यादा बुरा हाल है इस बीच मौसम विभाग ने एक बार फिर अगले कुछ घंटे इन इलाकों के लिए भारी बताएं है यहां भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है राजे के कई इलाकों में पिछले तीन दिनों से लगातार बारिश हो रही है एहमदबाद के कई हिस्सों में भारी बारिश के कारण जल भरा हुआ लोगों को परिशानी का सामना करना पड़ रहा है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के मुख्य मंत्री भूपेंद्र पटेल से बाद कर बाढ़ के हालात की जानकारी ली प्रधान मंत्री ने उन्हें के इंद्र सरकार की ओर से हर संभव सहायता और सहीयो का अश्वासन दिया मुख्यमंत्री भी लगाता राजी की स्थिती की समीक्षा कर अधिकारियों से जानकारी ले रहे हैं उन्होंने पानी में फसे लोगों के लिए राहत कारियों को फ्राथ मिक्ता देने का आग रहे किया खास कर वडोदरा शहर और जिले, देव भूमी द्वारका और जामनगर जिलों में भोजन के पैकेट, पीने के पानी के पाउच और स्वास्ते संबंधी दवाएं उकलब धकरानी की निर्देश दिये गए हैं गुजरात में आई भारी आपदा में NDRF, SDRF और सीना दिन रात रहत और बचावकारे में जुटी हुई है राजी के साथ केंदर सरकार भी लगातार हालातों पर नजर पनाए हुए है केंदर की और से लगातार राजी को मदद भी बेजी जा रही है राजी में इस समय 14 टीमें NDRF यानी राज्ट्री आपदा प्रतिक्रिया बल और 22 टीमें SDRF यानी राज्जे आपदा प्रतिक्रिया बल और सेना की 6 टुकडियां तैना की गई है बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों से अब तक करीब 40,000 लोगों को निकाला गया है पिछले दो दिनों में द्वारका में भारी बारिश हुई है लोगों के घरों में पानी घुज गया है इस दोरान NDRF ने 95 लोगों को बचाया है राजे के बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों से लगभग 8,000 लोगों को सुरक्षित इस्थानों पर पहुँचाया गया है पिछले 24 गंटा में जो रेनफॉल रेकॉर्ड हुआ है उसमें सबसे ज़्यादा कच्छ में 30 सेंटीमीटर और द्वारका में 29 सेंटीमीटर रेनफॉल रेकॉर्ड हुआ है और ओवराल देखा जाए तो टोटल एक्स्टिमली आठ जगों पर रेकॉर्ड हुआ है और भेरी हैवी 11 जगहों पर और 18 जगहों पर हैवी रेनफॉल रेकॉर्ड हुआ है इस बीच वन विभाग ने महराजा सयाजी राव युनिवर्सिटी ओव बड़ोदा के परिसर से एक मगरमच को रेस्क्यू किया वडोत्रा की विश्वामेत्र नदी में बाढ़ के कारण मगरमच पानी से बाहर निकल कर रिहाईशी इलाकों में गुस रहे हैं घर के अंदर मगरमच गुसने से लोग दहशत में हैं बाद में वन विभाक की टीम ने बड़ी मुश्किलों के बाद मगरमच का रेस्क्यू किया तब जाकर लोगों को रहत मिरी दिल्ली एंसियार में जहमा जहम बारिश का दोर जारी है दिल्ली में कुछ जगों पर तेज गरज और चमक के साथ मुसलाधार बारिश देखने को मिरी बारिश के कारण दिल्ली के धौलक हुआ चौदरी फते सिंग मार्ग, डिगम बोध घाट, आजाद मार्ग के इलाकों में बारिश के कारण जल जमा हुआ है दिल्ली में जगह जगह पानी भर जाने के कारण गाड़ियों की रफतार धीमी हो गई है दिल्ली के धौलक हुआ में भीशन ट्राफिक जम देखने को मिल रहा है बंगाल की खाड़ी से मॉइस्टर आ रही थी और हमारा अरेबिन सी से मॉइस्टर एक डबलूडी के है एड़ डबलूडी कंवर्जिस में था मॉइस्टर आपका डीप पेनेटरेशन हो रहा था दिल्ली तक दिल्ली और इन फेक्ट पूरा नॉर्थ इंडिया में जिसके चलते हमारा पूरा नॉर्थ इंडियन प्लेंस में कल भारी बर्शा रिकॉर्ड किया गया है मगर आज का जो स्थिती है हमारा उम्मीद है कि बारिश का जो पैटर्ण है जिसके डबलूडी की इंटरेक्शन से ही हमारा मेंली नॉर्थ के तरफ यानि जमून किश्मी हिमाचल प्रदेश और पंजाब हर्याना इन सभी इलाके में आपका भारी बर्शा रहेगी उतर प्रदेश में लगातार हो रही बारिश से आम जन जीवन अस्तिविस्त हो चुका है भारी बारिश के कारण वारानसी में गंगा नदी और गोरकपुर में राप्ती नदी खत्रे के निशान से उपर बह रही हैं कई जिलों में भारी बारिश के आसार हैं कि भारत में सलाना हजारों लोग हाथी पाउं नाम की बीमारी की चपेट में आकर जीवन भर के लिए अपाहिज हो जाते हैं हाथी पाउं एक मच्छर के काटने से फैलता है हाथी पाउं का कोई इलाज नहीं है साल में सिर्फ एक बार सरकार द्वारा दी हुई मुफ्त दवाएं खाएं और इस बिमारी से अपने आपको और अपने परिवार को बचाएं दस अगस्त को हाथी पाउं से बचाव की दवा अवश्यक खाएं. अपने आपको और अपने परिवार को इस दर्दनाग बिमारी से बचाएं. भारत सरकार द्वारा चनहित में जारी. तो कोई नुकसान नहीं होगा. जितना लेट करोंगे उतना ज्यादा नुकसान है. और सुन, सब चलता नहीं है. प्रॉपर चलाना पड़ता है. आर भी आ कहता है, जानकार बनिये, सतर करेंगे. मुथूट फाइनस से गोल लोन लेते हुए कोई डाउट नहीं है. क्योंकि यहां है पूरी ट्रांसपरेंसी, 100% भरोसा और सुरक्षा. तभी तो मुथूट फाइनस है, भरोसा इंडिया खा. तो गोल लोन लेने के लिए कॉल करें. 1-800-313-1212. ब्रेक के बाद रुकरते कुछ और महत्पुल खबरों की ओर. रक्षा मंत्री राजनास सिंग्ग की मौजूदगी में आज भारती नौसेना में आई-न-स अरिखात को शामिल किया गया है. आई-न-स अरिखात से भारती नौसेना की तागत पड़ेगी. भारत की दूसरी पर पर्मान उर्जा संचालित बैलेस्टिक मिसाइल पंडुबी आई-न-स अरिखात को आंध्रदेश के विशाखा पत्नम में नौसेना में शामिल किया गया. यह पंडुबी छे हजार टन की है जो हिंद प्रशान्थ शित्र में लंबी दूरी तक गश्ट लगाने में सक्षम ह इस पंडुबी को 750 किलमीटर तक मार करने वाली पर्मान मिसाइल के 15 से लेस किया गया है. रक्षा मंत्री ने विश्वास जताया है कि अरिखात पर्मान प्रतिरोत को बढ़ाएगी. शित्र में रणनीतिक, संतुलन और शांते स्थापित करने में भी बदत करेगी. शातिसा प्रता हासिल करने के अटूट संकल्ब का प्रमार बताया है. राजना सिंग ने इस श्वामता को हासिल करने में भारती नौसेना, डियाडी और उद्योग जगत की कड़ी महनत और तालमेल की सराहना भी की है. ब्रिटन के साउथ हेंटन विश्विद्याले को विदेश मंत्री डॉक्टर एजय शंकर ने आज लेटर आफ इंटेंट सौप दिया है. साउथ हेंटन विश्विद्याले नई सिक्षा नीती 2020 के इंतरगत भारत में एक परिसर इस्थापित करेगा. इस अवसर पर विदेश मंत्री डॉक्टर एजय शंकर ने कहा कि ये हमारे सेक्षिक मानकों को उच्चितम वैश्विक इस्थर तक बढ़ाने तथा भारत बिटेन सहियोग के सिक्षा इस्थम को मुझबूत करने के दस्टिकोन को दरशाता है. और ने कहा कि मुझे विश्वास है कि इस तरह के प्रयास हमारे युवाओं को विश्व के लिए तयार करेंगे तथा वैश्विक समझ और सहियोग की भावना को भी बढ़ावा देंके. We are witnessing a significant milestone in international education in India. The issuance of the letter of intent to the University of Southampton, one of the top 100 universities of the world. And it's issued as they prepare to establish their first campus in India. Today's event is also a testament to the strong and multifaceted bilateral ties between India and the United Kingdom. NEP 2020 is more than just a policy. It is, in fact, a vision for the future of education in India. One that aspires to elevate our standards to the highest global levels. It aims to make India a hub of excellence, attracting students from around the world, setting up foreign university campuses, and fostering global competencies among our students and our faculty. और अर्थ जगत से जुड़ी हुई credit agency Moody's ने भारती है, ग्रामीड मांग में सुधार के संकेतों का हवाला देते हुए, 2024 और पच्चेस के लिए भारत के विकास अनुवान को बढ़ा दिया है. Moody's ने उमीद जताई है कि भारत की अर्थ विवस्ता की विकास दर, इंद्री चुनाओ समित की बैठक हो रही है, आगामी विधान सभा चुनाओ को लेकर जहां प्रधान मंत्री नेंद्र मोधी पहुंचे है, ये भाज़वा मुख्याले से तस्वीर है, हमारे सेयोगी शैलेंद्र विश इस वक्त हमारे साथ में इस कबर पादिक बाचित के लिए मौजूद है, शैलेंद्र का रुकत है, शैलेंद्र आज एक तरीके से हरियाना पर फोकस तरीके से बात होगी, तो हम क्या उम्मीद कर सकते हैं प्रत्याशियों के चैन को लेकर और किस पकार के फॉर्बूले के इर्द गिर्द हम प्रत्याशियों के चैन की एक घोशना होते देखेंगे, शैलेंद्र. प्रत्याशियों के लिए बीजेपी के मुखेला है हुए है, जो फार्मूला ये बताया जा रहा है कि नए चेहरों को मौका देने की बात कही जा रही है, यानि परी संक्षा में युवाओं को किस तरह से ज़्यादा से ज़्यादा चुनावी राज़ित न उतारा जाया है, तो इसका मतलब यह है कि कई ऐसे जो मौझूदा विधायक हैं बाते जिनता पार्टी को, उनको हो सकता है टिकट ना मिले, जो फिल्पैक का पार्टी ने एक ऐसा तबका जो रिटामन के बारे में आज भी बिल्कुल नहीं सोचता वो है औरते, औरते कमा के भी वनरेबल है, तो एनपीस एक एक्वालिटी ला रहा है, हम सब एक बराबर प्लाटफॉर्म पे है, अपने बहतर कल को सुनिश्चित करने के लिए, एनपीस जरूरी है और देलुगा चैल चबीरा आया देखा चैल चबीरा जो पशो की सहथ अच्छी रखता है और ब्याद भी बढ़ाता है। दे जाओ। कबिला, देश का नंबर वन पशुआ हार। काट! सुरक्षा थी गारंटी हर चीज में ज़रूरी है। चाहे वो मश्कल स्टंट हो, या अची फसल। इसलिए ले आईए आयल के ट्रैक्टर ब्रैंड का शिर्बार जो देता है सुन्डी और ट्रिप से सुरक्षा की गारंटी शादी का किचिन में के जहां, गोल्डी किचिन किंग मसाले हो वहाँ गोल्डी लाए हैं फ्रेश लॉक टिकनोलजी, जो रखे मसालों को हर समय फ्रेश ब्रकेवाद कुशार बहत्पुर खबरे, बुफ्त की रेवडी बाट कर सत्ता हासिल करना और उसके बाद वित्तिय बोश तले आर्थिक प्रबंधन पूरी तरीके से चर्मना जाना ये खराब वित्तिय इस्तिति, हाल फिलाल के समय में कुश राज्जियों में देखने को मिल रही है कांग्रेस पार्टी ने फ्री वीज के नाम पर हिमाचल प्रदेश की सत्ता हासिल की थी लेकिन अब राज्ज की वित्तिय इस्तिति इतने खराब हो गई है कि मुख्य मंत्रियों और अन्य मंत्रियों और विधायकों से सैलरी ना लेने की अपील कर रहे हैं ऐसा ही कुछ हाल आमाधी पार्टी के द्वारा जो गवन है पंजाब राज वहां का भी देखने को मिल रहा है पंजाब और हिमाचल प्रदेश चैसे राज़ियों के आर्थिक दूरदशा के प्रमाण लगातार सामने आ रहे हैं हिमाचल में ही हालात ये हो गए हैं कि स्वाएं मुख्य मंत्री और उनके मंत्रियों के साथ साथ शीर्ष अधिकारियों के वेतन और TADA तक पर अनिश्चितिता के बादल मंडराने लगे हैं मुख्य मंत्री सुख्विंदर सिंग सुखु राज़े की माली हालत सुधरने तक वेतन और TADA ना लेने की बात कर रहे हैं वहीं राज़े विधान सभा में मुख्य विपक्षिदल भाजपा का कहना है कि C.M. का ये बयान दिखाता है कि कॉंग्रेस सरकार की नीतियों और कूशासन ने राज़े को कहा ले जा छोड़ा है आने वाले समय में जो सुधार और अच्छा नजर आता है दो महीने तक ना पे लेंगे ना टीए लेंगे ना दीए लेंगे और यही अन्रोद मैंने जब अपने C.P.S. सात्यों से कहा उनने कहा दो महीने तक हम भी नहीं रहेंगे महाज यह छोटा सा मॉंट है लेकिन एक सिंबॉलिक अमॉंट है यह चाए एक करोड है चाए डेट करोड है जितना भी है लेकिन एक सिंबॉलिक है राहुल गांदी का जो खटा खट मॉडल था उससे राज की वितिय स्थिती भयंकर और भयानव हो चुकी है और यही राहूल गांदी का गारंटी वाला मॉडल और उनकी एकॉनमिक थिंकिंग एक्स्पोज हो चुकी है हिमाचल में आर्थिक बधाली और कुशासन का मुद्दा भाजपा बार बार उठाती रही है भाजपा का कहना है कि गारंटीयों के नाम पर आस्मानी वादे करके सत्ता में आई कॉंग्रेस राजजी को आर्थिक रूप से पूरी तरह बरबात करने के लिए तुली हुई है राजजी सरकार पर आर्थिक अव्यवस्था के साथ घोटालों के भी गंभीर आरोप लग रहे है भाजपा विधायकों ने शराब घोटाले का आरोप लगाते हुए राजज विधान सभा से वौक आउट किया ध्यान रहे कि ये विभाग स्वैम मुख्य मंत्री सुखु के पास है दो साल से पूरुन विराम है पूरे परदेश पर गीत गाये जा रहे हैं कि रिन ले रखा है और जितना रिन मैंने पांच वर्षों में लिया ये आंकड़ा है उससे ज़्यादा रिन सुखु भाई एक साल में ले चुके है ये दो साल के कारेकाल में ही ले चुके हैं पांस साल में तो मालूम नहीं, एक लाख का अंकड़ा मुझे लगता है कि एक आदिम हीने में पूरा होने बाला है, एक लाख करोर का हिमाचल परदेश का जीन का अंकड़ा पार होने बाला है। 3,74,000 करोर रुपए तक पहुँच सकता है। राज्य सरकार आर्थिक प्रबंधन को सुधारने की बजाए राहत पैकेज के इंतजार में बैठी है। राज्य ने 16 वित्त आयोग से 1,32,000 करोर के बेल आउट पैकेज की मांगी है। इस बीच विपक्ष का कहना है कि राज्य सर राज्य सरकार केवल वाइदे कर रही है। उसका कहना है कि वो एक लाख करोड से अधिक राज्यस्व जुटाने का प्रियास कर रही है। हलांकि जमीन पर हालाद बदलते दिखाई नहीं दे रहे। बीरो रिपोर्ट डीडी निउस। तो क्या फिर मुफ्त के वाइदे कहीं सरकारों को जादा महगे पढ़ते नजर आ रहे हैं। इसी पर हम करेंगे चर्चा इसी से चुड़ा है हमारा विशेश। कौंग्रिस की नेतियों से बदहाल हिमाचल क्योंकि हिमाचल प्रदेश की जो वित्तिय इस्तितिये वो बहद खराब होती नजर आ रही इस बात पर खास मेहमानों का पैनल हमारे साथ मौजूद है। प्रिके से प्रयास था वो हमाचल में सरकार बनाने तक तो ठीक था लेकिन सरकार के बाद के प्रबंधन में कई पूरी तरह फेल होता दिखाई पढ़ रहा है। द्वारा लिए गए लोन्स रिनो की अदाएगी में खर्च करना पड़ा। पंजाब से इसके तुलना नहीं की जा सकती। हमाचल प्रदेश के मुख्यमंतरी ने और उनके कैबिनेट के सहयोगियों ने जिस प्रकार से वेतन ना लेने का जो निर्ने किया है। उसकी सरहना होनी चाहिए बलकि उसकी आलोचना की जा रही है। यह अनुचित है। यह इस मॉडल की तो पूरे देश के सभी वुक्त लेकिन यह स्थिती आई की उसवाल यह उट रहा है सरा। बिलकुँज यह स्वागत यह की कदम है। उच्छुपदों पे बैठें लोग वालिंटर करें। जी। सरकार ने लीक से हटके कोई फैसला लिया है। नागर जी इसकी आलोचना नहीं हो रही है। आलोचना इस बात की हो रही है कि जो वित्तिय प्रवंदह ने वो खराब हो गया है। सरकार को वॉलिंटरिल ली अपने आपको पैसा जो मुख्यमंत्री है वो ना देने की बात कर रहे हैं और एक तरीके सा अपील कर रहे हैं क्योंकि जो गर्ज है वो इतना जादा बढ़ गया। वित्तियक को प्रवंधन पर सवाल है ये पहल अच्छी हैसा बिल्कु छोड़ देना चाहिए हमेशा के लिए चोड़ना चाहिए। देखिए एक समय वो भी था कि जब उत्तर प्रदेश के राज़ित भवन में एसी बंद कर दिये थे गवर्नर मोदे ने भारती दिन्ता पार्टी की सरकार की अटलगी की सरकार की तो ऐसी प्रियासों का मैं समझता हूँ आलोचना नहीं होनी चाहिए और राज्य विकास की दिगती पकड़ रहा है आगे बढ़ रहा है जिस प्रकार से प्राकृतिक आपडाओं का मुकाबला करके चाहिए वो चैराम ठाकूर जी की सरकार के समय हो या सुकूर जी की सरकार के समय हिमाचल आगे बढ़ रहा है ठीक हिमाचल आगे बढ़ रहा है चन्नी साब हमाई है कि अगर आप फोड कर सकते हो तो जैसे इनों ने हम आसे लोगों को लबाने के चक्कर में इतने इतने जूट बोलते हैं इतनी इतनी उनको बेफू बनाते हैं और आपके पास देने के लिए कुछ है नहीं ओल्ड पेंशन स्कीम का क्या हुआ इनका और यह कहते हैं एक लाख क्रोड एक लाख हम जॉब्स देंगे और एक लाख पचास जार लोगों को ओल्ड पेंशन स्कीम देंगे और तीन सो यूनिट बिजली के देंगे मैं यह कह रहा हूं कि देने का कोई इशू नहीं है पर दो जो जुरूरत मांद है जैसे आप ने कहा कि 18 साल से 60 एस की उसमें दो इंक्रोटेक्स पेईज भी आएंगे और बड़े सबी लोग आएंगे तो यह स्टार्ट साप का भी 680 क्लोट रॉपए का इरों नहीं कहा कि हम फंड जनरेट करेंगे मैं कहता हूं कि पहले कोई resources की बात तो कर ले कि हमारे पास आने वाला क्या है हमारे पास liabilities क्या है और उसके इसाब से अगर आप कहें तो और ठीक है बात और दूसरी बात जैसे इनकी जैसे राहूल गांदी जी है और ने क्या कि एक लाग फिप्या हर एक जो हमारी भेन है मां भेन उसके खाते में चाक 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 चला जाएगा जी और कहम ही हो वो लोग तो इनके दफ्तरों के चक्र लगा रही है महलाई कि भी हमने तो आपको वोटें डाल दी और आपको एकाउंट खुलवाने की तस्वीरे भी हमने देखी तो मैं आता हूं आपके पास में दुशन जी हमारे साथ में की चरचाय होती थे लेकिन अब उत्तर भारत में भी इस प्रकार से सत्ता हासिल करने के लिए सरकार बना लेना तो थीक है लेकिन उसके बाद क्या हालात हो रहे हैं बिना समझे कि साब आप कि इस प्रकार के आर्थिक वो जो first जाएंगे उसका उधारण दिखा इंप रहा है हिमाचल प्रदेश वो एक बड़ी आशंका सामने लाके रख देती है जिसको कई बार हम वोने कहा कि क्या फ्रीबीज पॉलिटिक्स से भारत शिलंका बन जाएगा नरेंद्र मोदी की इस बात के लिए प्रशंसा की जाने चहीं कि उन्होंने लगातार इसका विरोध किया लेकिन अभी भारती जनता पार्टी के भी कई राज हैं कई जिगा जहां चुना होने भाजपा भी फ्रीबीज पॉलिटि ने कहा जो प्लानिंग कमिशन के वाइस चेर्मैन थे यह ऐसे लोगों ने कहा जो कॉंग्रेस की रीती नीती मनमुहन सिंग के समय में बनाते थे कि आपको कहीं आगे निकलना पड़े क्योंकि भले ही OPS खतम हुआ NPS 2004 मेटली की समय में आया लेकिन उसे लागू कॉंग्रेस उप्या इक प्रतिकात्मा है ये दिखाता है कि कितना हीला हुँ आत्म बल मुक्यमंत्री का मुक्यमंत्री को समझ में नहीं आ रहा है कि और क्या तरीका हो सकता जिएच और में ऐसी सिती हुई, सोचिए अगर बड़े राजियों में तो क्या होगा, और पंजाब में आपको याद होगा, जब आम आदमी पार्टी की सरकार आई थी, तो भगवन दमान दो दिन के बाद ही पहुंच आयते दिल्ली, और कहा कि हमें एक लाग करोड उपए का कर्श दे द जिए, क्योंकि धेर सारी फ्रिवीज हमने प्लान करकी है, इसलिए शायद कोई भी कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी, वो जो खाते में नगट डालने की बात है, उसको ठीक से लागू नहीं कर पाते हैं, जहां लागू करते हैं, वहां इस तरह की आर्थिक बरबादी न बगने चाहिए, कि सीवी जरूत मंद को पैसा तरकार दे रही है, उसको सोविधाय दे रही है, तो देना चाहिए, लेकिन इस वित्ती प्रबंधन को भी देखना पड़ेगा, उस अनुशाशन को मानना पड़ेगा, लेकिन उस लिहाद से तो यह बात कहीं फेल नजर आ रह से बहुत पिछड गए, इसलिए उनको इमिडेट कोई ना कोई मदद हमें देनी पड़ेगी, उनको मुख्यधार हमें रखने के लिए, और निरतर उनकी जो हालत बद से बत्तर हो रही है, मैं समझता हूँ, इस पे एक राय देश में हो नहीं चाहिए, और जो भारती जंता करिवार की एक जो सरसे बड़ी महिला मुख्या होगी उसको देंगे, अब आप कह रहे हैं जी वहां लाइन लगा दिया, वहां पे खाता खुलवाने के लिए चलेगे, यह बाती जंता पार्टी प्रोपगेंडा करती है, दस साल से ग्यारवा साल इका पूरा हो जाएगा सि काम के लिए अभी भी राहूल गांदी, अभी भी कॉंघरेस पार्टी, आप बताइए महरा राश्टरा की इस्तिति किया है, आप बताइए आपके अन्राज्यों में सरकार चल रहे हैं, वहां की वित्तिय किया है, कॉंघरेस पार्टी और воीपक्षर किया रूलिंट जो जिन्दन ये है और शुकु जी ने जो अपना वेतन छोड़ा है मैं समझता हूँ उसकी हम सब को मुक्तकर से प्रसंसा करनी चाहिए ठीक है चन्नी जी वो ये कह रहे हैं कि साब बाकी राज्यों में भी इस प्रकार के हाला थे हाला कि अभी तक किसी और राज्य के मुख्यमंत देखिए जो दा मोस्ट डेट रिटन स्टेट्स हैं पांच हिंदोस्तान में उन में उन पांच में से हमाचल भी आता है और पंजाब भी आता है और यहाँ पंजाब में तो इनका जो जी इस डी पी रेश्यो आप 46 परसंट है और हमाचल की 44 परसंट अगर ऐसे ची हाई कमांड मिलेगी तो इस टेट्स आर गूइंग टू बी बेंक्रफ और यहां फिनेंशल एमजेंसी लगेगी यह जी क्या बात करते इस अगर दो चार दस बीस सौ लोगों ने सैलरी नहीं ली दो मिन्ने क्या उसमें जो फिनेंशल संक्टा है वो खत्म हो जाएगा और ज जिसको नहीं चाहिए एवरी हाउसोल्ड यह माचल भी कहता है तीन सो यूनिर देंगे मौट एवरी हाउसोल्ड पंजाब ही कहता है वही जिसको जरूरत नहीं आया हमारा अभी बाई हजार क्रोड रुपेया बिजली का जो सबसिडी है वो हमारा बिल बन गया और हमारे पा जर्दा एक हजार भी नहीं लगा देंट है मनी इविंट ले वन ब्रिक पर ये बातें कारतें सिर्फ लोगों को कि हम सता में कैसी आए यह मैं मैं इन से जानना चाहता हूं जी ऐसी के यह देश वरोधी क्यों हो गे कि सता का प्यार इतना क्यों हो गया कि सता में आने के आने के लिए अगर कुछ भी करना पड़ रहा है उसके बाद में इस सिदी अगर आपके हां से निकल ली है तो सोचना पड़ेगा हर्श बर्दंज आपको लगता है कि सता हासिल करने के लिए कुछ भी वाइदे कर देना ये समझे बिना कि आपके जमीन पे खड़ें और दिन रमोधी की और आज भी चर्चा होने लगती है पुरानी आपको मैं याद कराता हूं 2004 में जब अटल विहरी वाजपेजी की सरकार गई तो पावर रिफॉर्म, टेलिकॉम रिफॉर्म, इंफ्रस्ट्रॉक्ट्टर रिफॉर्म, देश में जो गोल्डेन क्वाडिल वाला था तो उन्होंने क्रिशिकर्ज माफी कर दी और कहा जाता है कि उसने एक पूरी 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 पॉलिसी जो थी उसको बदल दिया एक सुपर प्राइमिनिस्टर सोनिया गांदी उनकी एनसी वो अलोगतांत्रिक थी असमवजधानिक थी वो बाकाजा ऐसे फैसले ले करने का और एक बात और समझी जब देश बेहतर इस्तिति में जाएगा तो शायर उन गरीबों कमजोरों को बेहतर तरीके से सोशल सीकूरिटी देने लायक होगा अगर देश ही इस तरह से फंस्ता जाएगा मुक्यमंत्री सेली वो अपनी लें ले सके ये इस्तिति हो ये देश की जनता को समझना हो जी दुशन जी क्योंकि अगर ऐसी इस्तिति में आगे बढ़ेंगे तो रास्ता वड़ा गलत तरीके से आगे बढ़ेगा अभी तो मुक्यमंत्री अपील कर रहे हैं लेकिन जो तमाम विदायक साथ खाने हैं जाग उनको अपना वेतन और भत साथ देंगे लेकिन दुख तब होता है जब एक तरफ जो उद्योग पती हैं उनका रिमाप कर दिया जाता है लेकिन गरीब किसाथ को अगर कुछ राजसरकात दे रही है तो उसके उपर सवाल उठाया जाता है हर में पिछले दस साल में युद्योग का क्या हाल हुआ उद्योग बंद हो गए सेर के उतपादक हैं उनकी आई घटी वहाँ एक उद्योग पती की मौनोपली हो गई आप बात क्या कर रहे है तूसाल में क्या बदला प्रियास हो रहा है राजी को अपने पैरों पे खड़े करने का मुख्यमंत्री जी निरंतर कारे कर रहे हैं और मैं आपको कह रहा हूँ आप देखेंगे हिमाचल विकास की गती पकड़ी है और आप पीशे गलत चोड़ के गए थे नीतियों के साथ में हिमाचल को बीजेपी बालत रिस्स चोड़के कह थे इसलिए उन पर ये वोज पड़ रहा है चन्नी जी जी तो साब का चीमनिस साब आप भी दखा रहे थे वो कहते हैं पिन ने पांच सालों में उतना करजा नहीं लिया जितना दो सालों में सुखु जी ने ले लिया और यह कहते हैं कि हम खड़ खड़के हैं चाहे सुपूरी हैं चाहे ये सुप्रीम हमारे के जिरिवाद चाहे बलवात माना तो पुश भी करेंगे उनको तो सता चाहिए पर ये लोगों को बेपूना बनाए उन्होंने भी जान देनी है रब को तो ये बंद करें ये मैं बल्कुल फ्री वीज की राजन अद्धान को समझना जरूरी फिराल वक्त निया हमते देरा आप तीनों में मानों का बहुत शुक्रिया हमारे साथ जूरने के लिए इस और यहां पर एक छोड़ा से ब्रेक का वक्त हो गया, बहुत जल्द हाजर होता है बदलो, बदलो, आदध बदलो. बदलो, बदलो, आदध बदलो. अब नस्दी की बैंक जाकर फटे पुराने नोर्स बदलिये. अगर बैंक मना करे, तो RBI के ओम्बुन्समेन से शिकायत करे. RBI कहता है, जानकार बनिये, सतर्क रहिये. काट! सुरक्षा थी गारेंटी हर चीज में ज़्यतूरी है. चाहे वो मश्किल स्टन्ट हो, या चीफ असल. इसलिए ले आईए, आयायल के ट्रैक्टर ब्रैंड का शिर्बार, जो देता है सुन्डी और ट्रिप से सुरक्षा की गारेंटी. चाहदी का किचिन में के जहाँ, गोल्डी किचिन किंग मसाले हो वहाँ. गोल्डी लाए हैं फ्रेश लॉक टिकनॉलजी, जो रखे मसालों को हर समय फ्रेश. अगली ख़वर, असाम से जड़ी हुई, असाम की राजी सरकार ने, वहाँ पर मुस्लिमों के विवहा और उनके तलाग का सरकार के साथ रेजिस्टेशन होना अनिवार कर दिया है, और अब ये विवस्ता, काजी विवस्ता नहीं रहेगी, बलकि सरकार के पास इसका रेजिस्टेशन होगा, सरकार की मंशा ये है कि इससे एक तो बाल विवाह पे रोक लगीग, कि उसके लावा जो काजी की विवस्ता चली आ रहे है, उसको भी रोकने में कहीं न कहीं ये मददगार साबित होगी, वहां के जो मुख्य मंत्री है, मत विस्तरमा उनका ही कहना है कि अगला कदम उनका होगा कि कैसे बहु विवाह की प्रथा को रोका जाए, साथी साथ बाल विवाह को रोकने के लिए भी जो बच्चियों की उमर है 18 साल और युवकों की उमर 21 साल है, उसको भी अनिवार असम में किया गया है। विवाह और तलाग पंजीकरण से संबंधित एक कानून को निश्प्रभावी किया गया है। होने के बाद नाबालिक से विवाह का पंजीकरण एक कानूनी अपराध मना जाएगा। मुसलिम विवाह का पंजीकरण अब काजी नहीं बलकि सरकार करेगी। और दूसरा बाल विवाह के पंजीकरण को अवैध माना जाएगा। यानि अधिनियम के तहट लड़कियों के लिए 18 वर्ष और लड़कों के लिए 21 वर्ष की विवाह की कानूनी आयू का उलंगन नहीं किया जा सकता। ये विदहयक किशोर गर्भावस्था के खिलाफ एक सकत निवारक के रूप में भी काम करेगा। लड़कियों के समगरे विकास में सुधार होगा, हाला कि काजियों द्वारा किये गए सब ही पूर्व पंजीकरण वैध रहेंगे। राज्य सरकार का मानना है कि इस कदम से बहु विवाह पर रोक लगाने में भी मदद मिलेगी। विवाहित महिलाओं को ससुराल के घर में रहने, भरण पोशन के अधिकार का दावा करने में सक्षम बनाया जा सकेगा। साथ ही इससे विद्वाओं को अपने उन उत्तराधिकार के अधिकार और अन्य लाब तता विशेश अधिकार प्राप्त करने में भी सहायता मिलेगी, जिनकी वे अपनी पती की मृत्यों के बाद हकदार हैं। नया विधहयक ये सुनिश्ट करेगा कि समुदाए के सभी विवाह सरकार के पास पंजिकरत हों। पुर्धार मंत्री राइंद्रमोदी कल बहरास्ट के दोरे पे होंगे जहां वो पाल घर के पास में देश की सबसे बड़ी बंदरगाह परियोजना की आधार शिला रखेगी जिससे आर्थिक गद्विदियों को बढ़ावा मिलेगा साथ एक्सपोर्ट और इंपोर्ट की और साथी साथ अगर देखा जाए तो पुर्धार मंत्री नरेंद्रमोदी 30 अगस्त को महराष्ट के पालघर जिले में दहानू के निकट वाधुण में भारत की सबसे बड़ी बंदरगाह परियोजना काश लान्यास करेंगे इस बंदरगाह का निर्मान वाधुण पोर्ट प्रोजेक्ट लिमिटेट बी पी पी एल द्वारा किया जाएगा जो जो जोवारलाल नहरू पोर्ट अथोरोटी जे एन पी ए और महराष्ट्र मैरिटाइम बोर्ड एम एम बी द्वारा गठित एक स्पेशल परपर्पर्ज वहिकल SPV है इस पर योचना की लागत लगभग 76,000 करोड रोपिय है इसमें सारोजनिक निजी भागिदारी PPP मोड में प्रमुक बुनियादी धांचे टर्मिनल और अन्यवानिजिक बुनियादी धांचों का विकास शामिल होगा वाधुण पोर्ट को महराष्ट के पालग एक जैसी है दोनों की शमता 7.5 मिलियन कंटेनर जिसको टी यू कहते है वो है इसकी शमता 23.4 मिलियन टी यू होगी तो यह लगभग जो अभी जो बंदरगा हमारे है उनके तुलना में तीन गुना बढ़ा होगा जी एनपी के अध्यक्ष ने बताया कि ये बंदरगा प्रस्तावित समर्पित माल ढुलाई गलियारों और दिल्ली मुंबई ओध्योगिक गलियारे के निकट है ये बंदरगा प्रस्तावित भारत मध्यपूर्व योरोप गलियारे आईमेक और अंतराश्ट्री उत्तर दक पॉइंट ये बंदरगा होगा आर्थिक विकास को बढ़ावा मिलने की उमीद है इस बंदरगा के बनने के बाद इस्तानी आबादी को उमीद है कि इससे रोजगार के कई आउसर बढ़ेंगे जिससे इलाके की अर्थवियोस्था को भी मजबूती मिलेगी भारत में सबसे बड़ा फोट पालगर में आने वाला है और उस वज़े से पालगर का नाम पूरे वर्ल्ड में होने वाला है ये परियोजना प्रधान मंत्री गतिशक्ति कारिकरम के उद्देश्यों के अनुरूप है जो आर्थिक गत्विदियों को बढ़ावा देगी इस परियोजना से लगभग 12 लाग व्यक्तियों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से रूजगार मिलेगा जिससे यहां की अर्थवियोस्था भी मजबूत होगी इसका सीधा फाइदा भारत की अर्थविस्था को होगा और साती साथ यहां के स्तानिय लोगों को भी ऐसे में आने व समय में वाडवन बंदर एक गेम चेंजर प्रोजेक्ट उबर कर सामने आ सकता है श्रीर शिलार डीडी निउस पाल खेर यहाँ पर एक और छोटे सब्रे के लिए रपते हैं बात जब पीडियों के लिए बनने वाले घर की हो तो सिमेधारी बड़ी हो जाती है गैलेंट समझता है यह सिमेधारी इसलिए ले आईए आयायल के ट्रैक्टर ब्रैंड का शिर्बाद जो देता है सुन्डी और ट्रिप से सुरक्षा की गारेंडी सोना सिर्फ कहना नहीं होता कभी पुष्टैनी पहचांग तो कभी प्यारी सी याद होती है लाइफ में आगे बढ़ने के लिए उसी सूने से गोल लोन लेने का फैसला समझतारी का होता है मुथूट फाइनांस ये बात समझते हैं इसलिए वो इमानदारी, सच्चाई और आपके विश्वास को सबसे बढ़कर मानते हैं मुथूट फाइनांस, सदियों का भरोसा हमेशा के लिए तो गोल लोन के लिए कॉल करें 1-800-313-1212 भारत में सलाना हजारों लोग हाथी पाउँ नाम की बीमारी की चपेट में आकर जीवन भर के लिए अपाहिज हो जाते हैं हाथी पाउँ एक मच्छर के काटने से फैलता है हाथी पाउँ का कोई इलाज नहीं है साल में सिर्फ एक बार सरकार द्वारा दी हुई मुफ्त दवाएं खाएं और इस बीमारी से अपने आपको और अपने परिवार को बचाएं दस अगस्त को हाथी पाउँ से बचाव की दवा अवश्यक खाएं अपने आपको और अपने परिवार को इस दर्दनाग बिमारी से बचाएं भारत सरकार द्वारा चनहित में जारी अब रिक के वाद अब बात करते हैं भेडियों से जुड़ी खावर की लेकिन वन विभाग और उत्तर प्रदेश की तवाम अन्य लोग वहाँ पर कोशिश कर रहे हैं इस तानी लोग के प्रियास के बाद में अभी तक चार भेडियों को पकला जा चुका है जबकि दोक्या को लेकर अभी सर्च ऑपरेशन जारी है लेकिन प्रियास लगा तयार चल रहे हैं लेकिन इस पीच में इस पूरे इलाके में भेडियों का जो आतंग था और उसको पकरने का जो पूरा उपरेशन था बीते लब्बे समय से सुर्खियों में बना हुआ है देखिया आज क्या हुआ इस पूरी ख़बर में उत्तर प्रदेश के बहराईच की महसी तहसील में आतंग का पर्याय बने चौथे भेडिये को पकड़ लिया गया है इन भेडियों के जुन ने क्षेत्र के 35 गाउं में हाहाकार मचाया हुआ है इन आदमखोर भेडियों को पकड़ने के लिए ओपरेशन भेडिया लगातार चलाय जा रहा है इस क्रम में एक आदमखोर भेडिये को पकड़ा गया वन विभाग की ओर से सिसया इलाके में वन विभाग की टीम को बड़ी काम्याबी दिली है वहराइच में पहले से तीन भेडिये पकड़े गए थी, वन्विभाग की टीम, ड्रोन, कैमरों और ट्रेंकुलाइजर गंसे लैस्ट टीम के साथ तकरीबन दो महीने से भेडियों को पकड़ने में लगी थी वहराइच के 35 गावों में भेडियों का आतन चल्ड़ाइच में लगी थी, वहराइच के 35 गावों में भेडियों का आतन चल्ड़ाइजर पकड़े थी रहा है, लोग रात भर पहरा देते हैं, उसके बाद भी भेडिया मौका पाकर लोगों पर हमला कर देता है भेडिये के हमले का पहला मामला अप्रायल में सामने आया था, जुलाई से लेकर अब तक 6 बच्चों समेत 7 जाने इन भेडियों ने ले ली है चेत्र में भेडिये के हमले से खायल होने वालों की संख्या लगभग 45 हो गई है ड्रोन से मिली जानकारी के मताबिक इलाके में कुल 6 बेडिये जिनमें से 4 बेडियों को पकड़ा जा चुका है और बाकी बचे भेडियों के लिए सर्च ऑपरेशन जारी है हमारे लोग जो है फूट पेट्रोलिंग कर रहे हैं करीब 10 टीमें लगी हुई है महनत कर रही है अब हमारे पास थर्मल डून कैमराज हैं जो कि लोकेट करने में काफी मदद कर रहे हैं और हम कोसिस कर रहा है कि जल से जल कर दो और हैं यह शूर है हम लोग और दोनों का अब हम लोग भी हिवियर भी स्टडी कर लेंगे और उसके बाद उसको लोकेट कर लेंगे आदम खोर भेडियों के आतंग को देखते हुए वन विभाग की टीम की ओर से ऑपरेशन भेडिया चलाया जा रहा है सीम योगी आधितनात लगातार इस मामले पर नजर रखे हुए वन मंत्री को स्वैम पूरे मामले की निगरानी के आदेश दिये गए इसके बाद से वन मिभाग ने बड़ा ऑपरेशन लाँच किया है भेडियों के इस खत्रे को देखते हुए वन मिभाग की 16 टीमें तैनात की गई है वहीं क्षेत्र में 11 जिल अस्तरिय अफसरों की टीम पहरा दे रही है इसके साथ ही पाँच जिलों का वन महकमा भी इन भेडियों की तलाश में जुटा हुआ है बहराईट से विकास सिंग की रिपोर्ट डीडी निउस और निउस नाइट के अंत में आप कुछ हो जाते हैं आज के दिन विशेश रूप से राश्टपती भवन के अमरित उद्यान को खेलाडियों के लिए आरक्षित किया लिया था राश्टपती दरौबदी मुर्बु ने इस आउसर पर अमरित उद्यान का दवरा करने वाले खेलाडियों से मुलाकात की ब्रेटन के साउथ हेम्टन विश्विद्याले को विदेश मंत्री डॉक्टर एस जैशेंकर ने आज लेटर ओफ इंटेंट सोपा साउथ हेम्टन विश्विद्याले नई शिक्षानी की 2020 केंतरगत भारत में एक परिसर इस्तापित करेगा इस आउसर पर विदेश मंत्री डॉक्टर एस जैशेंकर ने कहा कि ये हमारे शैक्षिक मानकों को उचतम वैश्विक इस्तर तक बढ़ाने तथा भारत बिरेटन सहयोग के शिक्षा इस्तम को मजबूत करने के दिरिश्टी कोन को दर्शाता है केंदर सरकार ने 36 गड़ में डवल रेल लाइन परियोजना को मंसूरी दे दी है इनकी कुल अनुमानित लागत गरीब 1360 करोड रुपए है इसमें दो नए रेलवे स्टेशन भी मनाये जाएंगे इसके अलावा दो अने रेल परियोजनाओं को भी मंसूरी मिली है जिसके त आने वाले सोशल टेक स्टार्टप को बढ़ावा देना उनके अनुमों को सुनना और उद्योग जगत से CSR के तहत सहायता दिलाने का मंच परादान करना है इस दोरान CII ने स्टार्टप कमपेडियन और फिश प्लेटफार्म का अनावरन किया 36 गड़ के नरानपूर में मुटभेड में मारी गई तीन वर्दीधारी महिला मावादियों की शिनाख्त कर ली गई है इन महिलाओं की पहचान प्रार्थमिक तोर पर उत्तर बस्तर डिवीजन कमीटी तधा PLGA कमपनी नंबर पांच के सदसे के रूप में पहचान की गई है तिलंगाना के मुखे मंतरी रेवंतर रेड़ी के खिलाफ गैश फार ओट आरोप की सुनवाई राज से बाहर करानी की मागवाली याजिका पर सुनवाई के दोरान सुप्रिम कोर्ट में के कविता की जमानत को लेकर रेड़ी के बयान पर कड़ी नाराजगी जदाई है जस्टिस बी आर गवई की बेंच ने कहा कि तिलंगाना सीम के बयान सुप्रिम कोर्ट पर आक्षेप लगाने जैसे हैं न्यूज नाइट के प्रयो जठे गैलन्ट एडवांस रेबर निर्मान का रियल हीरो